So good evening good evening everyone. Start करते हैं आज का लेक्चर। लेक्चर नंबर थ्री होगा एप्लीकेशन ऑफ ट्रिग्नोमेट्री का, जिसमें हम लोग बेसिकली हाइट एंड डिस्टेंस की बात कर रहे हैं, राइट। तो मैंने कुछ क्वेश्चंस लिए हुए, सिलेक्टेड क्वेश्चंस। ये पहला क्वेश्चन है आपके स्क्रीन पर, इसको ट्राई कीजिए खुद से भी। ये एक्चुअली एनसीईआरटी एग्जाम्पलर का क्या है, ये एग्जाम्पल है, ठीक है। तो मैंने वहां से पिक किया ये क्वेश्चन। देखिए सभी लोग, कह रहे कि a spherical balloon of radius r subtends an angle theta at the eye of an observer, ठीक है। If the angle of elevation of its center is phi, find the height of the uh, height of the center of the balloon. Balloon का सेंटर का हाइट, तो बलून को यहाँ पे एक स्फेरिकल बलून मानना है, ठीक है। तो ट्राई कीजिए, मैंने यहाँ पे पिक्चर भी उसका लिया हुआ है ताकि स्फेयर बनाने में कोई दिक्कत ना हो। तो देखिए ये एक स्फेरिकल बलून है और इस बलून के साथ मैंने क्या किया, कोई दो पॉइंट लेकर और ऑब्जर्वर के आई के पास उसका मैंने एंगल बना लिया थीटा। तो वहां पर जो एंगल बना हुआ है थीटा, वो ये वाला दिया हुआ है कि दिस एंगल इज थीटा, ये वाला एंगल जो है वो थीटा है पूरा, ठीक है। और फिर क्या किया हमने, हमने क्या किया कि इस सेंटर, और कह रहा है कि सेंटर का एंगल ऑफ एलिवेशन जो है वो क्या है, वो दिया हुआ है फाइव। तो एंगल ऑफ एलिवेशन यहाँ पर दिया हुआ है, ध्यान रहे। तो angle of elevation horizontal line से लेंगे तो ये हॉरिजॉन्टल लाइन के साथ, तो सेंटर वाला पॉइंट को उस आई के साथ, ऑब्जर्वर के आई के साथ ज्वाइन करेंगे और वो वाला एंगल मेरे पास दिया हुआ है कि ये एंगल दिया हुआ है कि ये एंगल फाइव है। तो आपको बताना है कि height of the centre of the balloon, ये ओ, ओ जो है वो सेंटर ऑफ द बलून है, तो उसका हाइट जो है ओ बी, वो मुझे फाइंड आउट करना है। तो हाइट ओ बी को एच यहाँ पे लिखा हुआ है, तो एच का वैल्यू क्या है वो मुझे निकालना है, ठीक है। मुझे और साथ ही साथ मैं ये जानता हूं, साथ ही साथ मैं ये जानता हूं कि मैंने आपको बताया था कि कोई एक सर्कल है, कोई एक सर्कल है, सर्कल में किसी एक्सटर्नल पॉइंट से मैं क्या करता हूं, दो टेंजेंट ड्रॉ करता हूं, दो टेंजेंट ड्रॉ करता हूं, तो जो सेंटर होगा उस वो एंगल जो सबटेंड कर रहा है उसको बाइसेक्ट करता था, ये एंगल बाइसेक्ट होता था, राइट। तो मैं यहाँ पर आपको ये बोल सकता हूं कि यहाँ पर ये जो एंगल, ये ये दोनों एंगल जो होगा, ये वाला एंगल थीटा बाई टू होगा, तो ये वाला एंगल भी थीटा बाई टू होगा। तो सबसे पहले मैं आता हूं in right triangle, in right triangle. आप लोग खुद से भी पहले ट्राई कीजिए, पहले खुद से ही ट्राई करो और सब लोग आंसर आंसर फाइंड आउट करो तो कितना आंसर आ रहा है, और जिसका जिसका आ रहा है हैंड रेज कीजिए। मैं प्रोसेस पूछ सकता हूं या अनम्यूट करके वो आंसर बता देंगे, क्योंकि इसका आंसर आप टाइप नहीं कर पाओगे।
रिया हो गया? रिया
सर कर रहे हैं।
अच्छा कर रहे हो। अनुराग, अनुराग
हाँ सर, कर रहा है।
कर रहा है?
हाँ हाँ।
ओके, एक तरह से प्रॉब्लम सेशन है तो कीजिए आप लोग। जिसका हो जाएगा हैंड रेज करेगा। बादल बन गया?
कर रहे हैं सर।
चलो जल्दी करो जल्दी। संख्या कम होते जा रहा है बढ़ने के जगह पे भाई। तुम लोग को दो ही क्लास करना है, फिर भी तुम लोग स्कूल का क्लास का टाइमिंग, स्कूल का टाइमिंग, स्कूल का टाइमिंग क्या है?
डेढ़ बजे तक है सर।
डेढ़ बजे तक। तब क्यों नहीं ज्वाइन करना है सर? आप में कितने थे?
कौन है? कौन है? टाटा है? थोड़ा अभी लो ना थोड़ा।
रिकॉर्डिंग तुम करूँगा। चलिए देखते हैं, अब तक बन जाना चाहिए था। सबसे पहले बात करते हैं इस ट्रायंगल का, अ, ये बड़े वाला triangle, triangle O A B का। In right triangle triangle O A B, O A B. यहाँ पे देखिएगा, यहाँ पे ज्यादा इंफॉर्मेशन नहीं दिया हुआ है, तो इस तरह का क्वेश्चन थोड़ा टेक्निकल होता है। तो ओ ए बी में मैं यहाँ बोलूँगा कि एंगल ऑफ एलिवेशन फाइव दिया हुआ है, मैं बोल सकता हूँ कि टेन फाइव की जो वैल्यू होगी, टेन फाइव वो हो जाएगा H divided by A B, H divided by A B, यानी कि आपको ए बी की जो वैल्यू मिल जाएगी, ए बी इक्वल्स टू ये छोड़ देते हैं, जैसा मिला हुआ है वही रख देते हैं। इस ए बी को कुछ और नहीं तो मैं एक्स मान लेता हूँ ताकि ए बी से छुटकारा पा जाऊं मैं। ए बी को क्या मान लेता हूँ, एक्स। तो आप कह सकते हो कि टेन फाइव की जो वैल्यू होगी, टेन फाइव क्या क्या दिया हुआ है पहले मैं वो देख लेता हूँ। ये रेडियस दिया हुआ है, आर दिया हुआ डी, ये दिया हुआ है बेस टेन, टेन निकालना सही रहेगा नहीं, मैं सेंटर वाला ये वाला लाइन ले लेता हूँ और ये, चलिए मुझे साइन निकालना चाहिए, मुझे क्या निकालना चाहिए, साइन थीटा। साइन थीटा में मुझे जो जो इंफॉर्मेशन, साइन फाई निकालता हूँ। साइन फाई का जो वैल्यू होगा वो वैल्यू हो जाएगा पी बाई एच, क्योंकि ओ ए का कंपैरिजन मुझे करना है, क्योंकि इस छोटे वाले ट्रायंगल में थीटा का कंपैरिजन ओ ए से मिलेगा। तो साइन फाई का जो वैल्यू होगा वो हो जाएगा एच, यानी कि O, O B divided by O B divided by O A, O A, ठीक है। यहाँ पे दिस इंप्लाइज साइन फाई का जो वैल्यू मिल जाएगा आपको, साइन फाई वो मिल जाएगा ओ बी, ओ बी का वैल्यू एच है, H divided by O A, O A को एज इट इज छोड़ दीजिए और इसको मैं इक्वेशन वन मान लेता हूँ। उसी तरह अब मैं इस राइट एंगल ट्रायंगल में आऊंगा, in right angle, right angle triangle O P A, in right triangle, in right triangle O P A, O P A, O P A में देखिए ये वाला जो एंगल मिला आपको, ये वाला एंगल, ये एंगल मिला है थीटा बाई टू, ये वाला एंगल मिला है थीटा बाई टू, और यहाँ पे राइट एंगल ट्रायंगल बनेगा, आप ये ध्यान रखिएगा, रेडियस के साथ ये टेंजेंट भी होगा तो राइट एंगल ट्रायंगल बनाएगा ये, ठीक है। तो यहाँ पे हाइपोटेनस आपका क्या हो जाएगा, ओ ए, और आर जो है परपेंडिकुलर हो जाएगा। तो यहाँ पे मैं लिखूंगा कि sine theta by two, sine theta by two जो होगा वो परपेंडिकुलर, परपेंडिकुलर कौन सा होगा यहाँ पे आर हो जाएगा, परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेनस, हाइपोटेनस जो होगा ओ ए हो जाएगा, क्या हो जाएगा ओ ए।
और इसका जो इक्वेशन है ये टू हो गया। अब मैं वन को टू से डिवाइड कर देता हूँ या टू को वन से, वन को टू से ही कर लीजिए, यानी कि sine phi divided by sine theta by two, sine theta by two, इसकी जो वैल्यू मिलेगी वो मिलेगा H by O A and this divide R by O A. O A से ओ ए कैंसिल हो गया, ओ ए से ओ ए कैंसिल हो गया, आपको मिलेगा यहाँ पर H by R, H by R की वैल्यू मिलेगी sine the, sine phi, sine phi divided by sine theta by two. तो मुझे क्या निकालना है, एच निकालना है ना, तो एच की वैल्यू जो होगी ये आर उधर चला गया, R into sine phi, sine phi, और ये वन बाई साइन थीटा क्या होता है, one by sine theta cosec theta होता है, तो into cosec theta by two हो जाएगा, कॉसेक थीटा बाई टू हो जाएगा ये, ठीक है। किसी को कोई समस्या? यही आपका हाइट हो गया। तो हाइट यहाँ पे थीटा फाई और आर के रिलेशन में आएगा। किसी को कोई डाउट हो तो बोल सकते हो, अदरवाइज हम लोग आगे बढ़ेंगे। सबको समझ में आया? एक बार चैट बॉक्स में ये और नो लिख दीजिए।
Yes, sir.
आ गया ना? बहुत अच्छे। अब आते हैं, ये खुद से भी बनना चाहिए था आप लोग से। नेक्स्ट क्वेश्चन पे, नेक्स्ट क्वेश्चन भी अच्छा वाला है। कह रहा है कि from a balloon vertically above a straight road, कह रहा है कि किसी रोड के, मतलब किसी रोड के जस्ट ऊपर वर्टिकली, जो वर्टिकली है एक बलून हमने लिया हुआ है, एक बलून है, और उस बलून से the angles of depression of two cars at an instant are found to be 45 degree and 60 degree. और कह रहा है कि if the two cars are 100 metre apart find the height of the balloon. तो इस टाइप का क्वेश्चन हम लोगों ने कल किया था कि कोई एक छत पर एक बंदा था, वो दो कार्स को अपने तरफ आते हुए देख रहा था, कुछ वही वाला क्वेश्चन है। तो सभी लोग ट्राई कीजिए, तो सभी लोग ट्राई कीजिए, इसका आंसर आना चाहिए, इसका आंसर आना चाहिए।
सभी लोग ट्राई कीजिए। शुभम रिप्लाई करो जल्दी। तब तक देखिए मैं फिगर में आपको थोड़ा सा एक्सप्लेन करने की कोशिश करता हूँ। मान लीजिए कि इस तरह का सिचुएशन है, यहाँ पे आपका बलून है, बलून जो है वो यहाँ पर है, ठीक है। अब बलून एक, एक गाड़ी जो है, एक कार, पहला कार का एंगल ऑफ एलिवेशन यहाँ होगा और दूसरे का एंगल ऑफ डिप्रेशन कह रहा है ना, डिप्रेशन है ऐसा, तो डिप्रेशन ले रहा है तो मुझे एक हॉरिजॉन्टल लाइन बनाना पड़ेगा यहाँ पर, ठीक है। तो ये वाला एंगल ऑब्वियसली ज़्यादा होगा, तो ये एंगल हमने मान लिया कि ये 60 डिग्री है, एक को 60 है ना, तो ये 60 डिग्री है, तो ये वाला एंगल 60 डिग्री हो जाएगा, 60 डिग्री। और ये वाला एंगल जो है वो 45 डिग्री दिया हुआ है, तो इसके कॉरेस्पॉन्डिंग यहाँ वाला एंगल जो है वो हो जाएगा 45 डिग्री का, 45 डिग्री का। अब कह रहा है कि इन दोनों कार के बीच का दूरी, if the two cars are 100 metre apart, दोनों कार एक दूसरे से 100 मीटर दूरी पर है, तो ये वाला डिस्टेंस आपको दिया हुआ है कि 100 मीटर है, तो आपसे नहीं निकल जाएगा। हाइट ऑफ द बलून पूछ रहा है तो मैं मान लेता हूँ एच, ये वाला डिस्टेंस यहाँ पे मान लीजिए कुछ कि ये एक्स है, ये क्या मान लीजिए एक्स मान लीजिए। तो मैं थोड़ा नेमिंग कर देता हूँ, ए बी, इस पॉइंट का नाम रख दीजिए सी और इस पॉइंट का नाम रख दीजिए डी। तो मैं बोल सकता हूँ, बहुत अच्छे, शुभम टोरेंटो का आंसर आ गया। यहाँ पे मैं बोल सकता हूँ in right triangle, in right triangle, Anya solve कर रही हो, सो गई,
सर कर रहा है।
कर रहे हैं, ठीक। In right triangle O B C, A B C, ए बी सी में अब देखिए यहाँ पर आप बोल सकते हो ये यहाँ पे तो ये 90 डिग्री रहेगा तो टेन थीटा अप्लाई कर दीजिए। टेन थीटा यानी टेन सिक्सटी डिग्री जो हो जाएगा वो हो जाएगा एच बाई कितना एक्स। तो यहाँ से आपको मिल जाएगा कि एच का जो वैल्यू, एच बाई एक्स की वैल्यू मिल गई रूट अंडर थ्री। तो एक्स एच एच निकाल लेते हैं, एच का जो वैल्यू होगा ये मिल गया root under three into x. उसी तरह इस बड़े वाले ट्रायंगल में in right triangle, in right triangle अभी तक किसी और का आंसर नहीं आया ए बी डी में, हॉस्टलर्स का भी आंसर आ गया और डिफरेंट आंसर आया हुआ है तो मुझे देखना पड़ेगा। ए बी डी में मैं बोल सकता हूँ कि टेन फोर्टी फाइव डिग्री जो होगा, टेन फोर्टी फाइव डिग्री ये ए बी, ए बी जो होगा, ए बी आपका आया एच और डिवाइडेड बाई बी डी आएगा x plus hundred, x plus hundred. मुझे हाइट ऑफ द बलून निकालनी है ना, यहाँ पे मुझे एक्चुअली एक्स निकाल लेना चाहिए था। यहाँ से एक्स जो होगा ये h by root under three हो जाएगा, तो मैं ये वाला वैल्यू रखूंगा यहाँ पर। ये टेन फोर्टी फाइव डिग्री की वैल्यू वन हो गया, one equals to h divided by x, x का वैल्यू मैं लिख सकता हूँ h by root under three plus hundred. ये इस साइड चला आया तो h by root under three plus hundred equals to h. तो यहाँ से, यहाँ से ये बोल सकते हैं कि हंड्रेड जो होगा, hundred equals to h minus h by root under three. H की वैल्यू कॉमन निकाल लीजिए तो आपको मिलेगा root under three minus one by कितना, रूट अंडर थ्री, और ये हंड्रेड आ गया। देयरफॉर एच का जो वैल्यू है वो hundred root three, hundred root three divided by root under three minus one, और यहाँ पे रेशनलाइज कर देंगे root under three plus one से, divided by root under three plus one, तो ये नीचे जो है ए स्क्वायर माइनस दो हम नीचे टू हो जाएगा, तो ये आप बोल सकते हो कि हंड्रेड और root under three into root under three plus one divided by two हो जाएगा। टू से हंड्रेड को कैंसिल करेगा तो ये हो जाएगा फिफ्टी, और रूट अंडर थ्री को अंडर मल्टीप्लाई कर दीजिए तो three plus root under three, यानी कि शुभम टोरेंटो का आंसर गलत हो गया। किसका किसका आंसर सही है मैं चेक कर लेता हूँ। नहीं, हॉस्टलर्स का आंसर गलत हुआ I think.
शुभम टोरेंटो का आंसर बिल्कुल सही है, हॉस्टलर्स का आंसर गलत हो गया है, आन्या का answer H root under three, क्या लिखी है, क्या लिखे आन्या?
सर आधा ही है।
आधा आंसर करेगी, इससे अच्छा बोल देती। रिया का भी आंसर सही है बिल्कुल, ग्रेट। तो लगभग जितने लोग बना रहे हैं, कुछ यहाँ पे लग रहा है टाइपिंग मिस्टेक होगा हॉस्टलर्स का। चलिए आगे देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। इस क्वेश्चन को ट्राई कीजिए, थोड़ा सा सोचिएगा, इसमें भी डेटा जो है वो वेरिएबल के फॉर्म में है, तो ध्यान रहे कैसे किसको रिप्लेस करना है। यहाँ पे क्वेश्चन कह रहा है the angle of elevation of a cloud from a point H metre above the surface of a lake is theta. कह रहा है कि ग्राउंड के सरफेस से एच मीटर ऊपर किसी पॉइंट से क्लाउड का क्लाउड का जो एंगल ऑफ एलिवेशन है वो थीटा दिया हुआ है, ठीक है। And the angle of depression of its reflection in the lake is phi. और कह रहे उसी पॉइंट से जो एंगल, जो लेक, जो क्लाउड का रिफ्लेक्शन बनेगा ना किसमें, लेक में, उसका जो एंगल ऑफ डिप्रेशन दिया हुआ है वो कह रहा है कि फाई है। तो आपको प्रूव करना है कि height of the height of the cloud जो होगा, यानी कि बादल का जो हाइट होगा कहां से, एबव द लेक, लेक के ऊपर से, ठीक है, लेक के ऊपर से, वो कह रहा है एच टाइम्स ऑफ दिस होगा, ठीक है। यहाँ पे इसको फाइंड आउट करने को भी दिया जा सकता था, समझ गए थे हॉस्टलर्स, ठीक है। आगे ट्राई कीजिए इसको, बनना चाहिए ये सब क्वेश्चन। दो तीन क्लास हम लोग क्वेश्चन ही कर रहे हैं क्योंकि इसमें थ्योरी वाइज कुछ था नहीं, तो थ्योरी हमारे पास इसमें कुछ नहीं है, बस मुझ बस यहाँ पे हाई फाई लैंग्वेज यूज किया जाता है, ये बात ध्यान रहे। लैंग्वेज दिया जाएगा, जितना टफ से टफ लैंग्वेज यूज करेगा, तो बस लैंग्वेज की अंडरस्टैंडिंग होनी चाहिए यहाँ पर। जिसने क्वेश्चन को समझ लिया, आप देख रहे हो कि एक दो लाइन में मैं tan theta, sine theta, cos theta, यही तीन अप्लाई हुआ है अभी तक। कॉस थीटा तो बहुत रेयरली अप्लाई हुआ है, साइन थीटा भी रेयरली अप्लाई हुआ है, टेन थीटा में ही मैक्सिमम क्वेश्चन निपट जाते हैं, ठीक है। तो ट्राई कीजिए इस क्वेश्चन को। कितने लोगों ने फिगर बना लिया? जस्ट रेज योर हैंड या अनम्यूट करके बोल सकते हो। कितने लोग फिगर बना लिए?
शुभम ने फिगर बना लिया और फिगर अभी तक नहीं बना। अंकित, अंकित यही हो?
हाँ सर।
ग्रेट, बहुत शानदार। फिगर बन गया? फिगर बन गया? बोल नहीं रहा है गधा। रिया, फिगर बन गया?
ये सर एक बनाए तो है बट पता नहीं सही है या नहीं।
ओ, तो देखिए फिगर आप पहले वेरीफाई कीजिए, मैं फिगर देखता हूं। कह रहा है कि the angle of elevation of a point from, of a cloud from a point H metre above the surface of a lake. तो मैं लेक का सरफेस पहले डिफाइन कर देता हूं। लेक का सरफेस डिफाइन करना इंपॉर्टेंट होगा। तो मैंने लेट से लेक का सरफेस डिफाइन कर दिया कि ये मेरा लेक है, ठीक है। अब इस लेक के H metre above, H height above मैंने क्या किया, ये एक पॉइंट ले लिया। Let say this one is a point. अब कह रहा है कि एंगल ऑफ एलिवेशन जो होगा किसी भी, तो मान लीजिए हैं कि क्लाउड जो है वो कुछ यहां पर है, क्लाउड यहां पर है, तो इस पॉइंट से इसका एंगल ऑफ एलिवेशन जो है वो कह रहा है कितना है, थीटा है, थीटा है, थीटा ही ना, हाँ थीटा है। तो यहाँ पर सबसे पहले मुझे इसका एक हॉरिजॉन्टल लाइन क्रिएट करना पड़ेगा, तब ना मैं यहाँ पर बोल सकता हूँ। ये कितना हो जाएगा, ये थीटा हो गया, ये थीटा हो गया। और ध्यान दीजिए यहाँ पर लेक का जो हाइट है, सॉरी क्लाउड का जो हाइट है वो लेक से पूछ रहा है, एबव the lake, lake के ऊपर कितना है, ठीक है, एबव the lake. तो लेक के ऊपर जो हाइट होगा वो ये वाला होगा, यहां से यहां की जो हाइट है वो एच होगा, सॉरी यही आपसे पूछा जा रहा है, यही आपसे पूछा जा रहा है ना। और यहां पर ये वाला हाइट एच दिया हुआ है, ये वाला हाइट कितना दिया हुआ है, एच एच दिया हुआ है। तो मैं हाइट का, जो लेक का हाइट है वो एक्स मान लेता हूं। तो ये वाला जो वैल्यू होगा यहां से यहां तक, यहां से यहां तक का जो वैल्यू होगा वो हो जाएगा एक्स माइनस एच, ठीक है। अब कह रहा है कि इसका रिफ्लेक्शन बन रहा है, तो ऑब्वियसली रिफ्लेक्शन तो बनेगा ही, रिफ्लेक्शन बनेगा क्योंकि लेक है, तो रिफ्लेक्शन बना, तो ये रिफ्लेक्शन जितना ऊपर बना है, जितना ऊपर है मेरा क्लाउड उतना ही नीचे बनेगा, ठीक है। तो मान लेते हैं कि यहाँ पर उसका रिफ्लेक्शन बन रहा है, यानी कि यहां से यहां का जो हाइट होगा वो भी एक्स हो जाएगा, ठीक है। और इसी पॉइंट से डिप्रेशन, एंगल ऑफ डिप्रेशन दिया हुआ है, तो मैं मान लेता हूं ये एंगल ऑफ डिप्रेशन दिया हुआ है। एंगल ऑफ डिप्रेशन यहां से मुझे कितना आ जाएगा, ये वाला, ये दिया हुआ है फाई है, ये फाई है। तो आपको बताना है कि, तो यही आपको ओवरऑल बताना है कि x का वैल्यू इतना आ जाएगा, आपको x की वैल्यू ये प्रूफ करके दिखानी है। तो वेरीफाई कीजिए तो सभी लोग को फिगर सही बना है क्या? सभी का, कितने लोगों का फिगर सही बना है? हॉस्टल में किसी का फिगर सही बना है? बादल? किसी का नहीं।
No sir. No sir.
अच्छा, इधर रिया तुम्हारा बना था सही?
सर बस एंगल ऑफ डिप्रेशन वाला थोड़ा बिगड़ गया था।
ओ शुभम का, अच्छा थोड़ा गलत क्या होता है, गलत ही हो गया शुभम। गलत का मतलब गलत होता है, इसमें थोड़ा सा और ज्यादा वाला कुछ नहीं होता है। फिगर समझ में सभी को आया ना? फिगर पहले एक बेस आप डिफाइन कर लीजिए, तो मैंने रेड लाइन वाला बेस ले लिया हुआ है, ठीक है। अब कह रहा है कि इस बेस के एच हाइट ऊपर कोई एक पॉइंट से एंगल ऑफ एलिवेशन दिया हुआ है, एंगल ऑफ एलिवेशन की बात कर रहा है, यानी एच पॉइंट से ऊपर होगा क्लाउड, ठीक है, ऊपर होगा, वहां का एंगल ऑफ एलिवेशन मैंने थीटा लिया हुआ है। फिर उसके बाद कह रहा है कि उसी पॉइंट से जो एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन है, ठीक है, एंगल ऑफ डिप्रेशन जो है रिफ्लेक्शन वाले पॉइंट का, वो वाला है फाई, तो ये फाई हो गया। तो मुझे प्रूफ करना है, proof that the height of the cloud above the lake, lake के ऊपर कितना है। तो ट्राई कीजिए। यहाँ पर तो मैं सबसे पहले ये वाला एंगल देख सकता हूँ, ये वाला ट्रायंगल, तो इसका नाम लिखना इंपॉर्टेंट होगा। इसका नेम हम यहाँ पे ए लिख देते हैं, ये ए हो जाएगा, ये बी हो जाएगा, ये सी हो जाएगा, इस पॉइंट का नाम डी रख देते हैं, डी रख देते हैं, ठीक है। सब यहाँ पे बी रख दिया ना, यहाँ पे पी रख देते हैं इसको, इसमें क्या दिक्कत है, पी हो गया और ये क्यू हो गया, ठीक है। तो सबसे पहले in right triangle, in right triangle A P D, A P D, A P D में मैं बोलूंगा कि टेन थीटा जो होगा मेरा, टेन थीटा ये क्या मिलेगा, x minus h upon, x minus h upon यहां पर पी डी आ जाएगा, पीडी। तो पीडी मुझे मिल जाएगा, पीडी का वैल्यू कितना मिल जाएगा, या छोड़ दे क्या, छोड़ देते हैं क्योंकि वो वैल्यू अभी कैंसिल होगा। निकाल लिया हमने, ये निकाल लिया, यानी कि मैं बोल सकता हूं कि x माइनस एच का जो वैल्यू आएगा वो P D into tan theta आएगा, P D into tan theta, ये वन हो गया। और ध्यान दीजिए, अगर मैं राइट एंगल ट्रायंगल लूंगा, यहाँ पे राइट एंगल बना था, यहाँ पे भी राइट एंगल बने, अब मैं राइट एंगल ट्रायंगल लूंगा, ये वाला कौन सा right triangle, in right, in right triangle, triangle होगा D P C, D P C, D P C में यहाँ पे मैं बोल सकता हूं, तो देखिए डी पी सी में यहां से यहां तक का जो हाइट होगा ये तो एक्स है, ये कितना हो जाएगा एक्स, क्योंकि जितना ऊपर बना है उतना ही नीचे बनेगा, ये एक्स होगा, और ये वाला जो हाइट होगा ये एच होगा, तो ये एच प्लस एक्स हो जाएगा टोटल हाइट। तो मैं बोल सकता हूं यहाँ पर कि यहाँ का टेन फाई जो होगा, टेन फाई, मैं टेन फाई देखूँ तो ये मेरे लिए परपेंडिकुलर हो जाएगा और ये मेरे लिए बेस हो जाएगा, तो परपेंडिकुलर मुझे मिल गया है पीसी, परपेंडिकुलर मुझे मिल जाएगा पीसी डिवाइडेड बाई पीडी मिल जाएगा, ये कितना मिल जाएगा पीडी। तो मैं बोल सकता हूं कि टेन फाई की जो वैल्यू होगी, टेन फाई का, टेन फाई की जो वैल्यू हो जाएगी ये हो जाएगा x प्लस एच और डिवाइडेड बाई पीडी हो जाएगा, ये क्या हो जाएगा पीडी। तो यहाँ पर पीडी की जो वैल्यू मिलेगी, पीडी की जो वैल्यू मिलेगा पीडी, वो मिलेगा tan phi into x plus h, into x plus h. तो आप देख सकते हो कि पीडी का, पीडी से मल्टीप्लाई हो गया ना, गलती कर दे, x plus h equals to PD मिलेगा, x प्लस एच ना, x प्लस एच यानी कि x plus h equals to PD into tan phi, tan phi. इसको इक्वेशन नंबर टू मान लीजिए, ठीक है। वन को टू से डिवाइड कर दीजिए, तो उस साइड आपको मिला था x माइनस एच और इधर मिल गया x plus h, this equals to, उस साइड मिल गया है आपको कौन सा, P D into tan theta, PD into tan phi. Tan phi और टेन थीटा कटा मत देना, पीडी पीडी कैंसिल होगा क्योंकि यहाँ पे एंगल्स अलग अलग होंगे। तो यहाँ पे आपको मिल गया x minus h is equal to x minus h divided by x plus h is equal to tan theta divided by tan phi. सब लोग खुद से भी करते रहिए, क्रॉस मल्टीप्लाई कीजिए। यहाँ पे टारगेट क्लियर होना चाहिए, मुझे x फाइंड आउट करना है तो क्रॉस मल्टीप्लाई कर दीजिए, क्या हो जाएगा x into tan phi minus h into tan phi. इसका इसका मल्टीप्लीकेशन किया पहले मैंने, ठीक है, अब इसका मल्टीप्लीकेशन करूंगा तो इधर x into tan theta, x into tan theta और plus h into tan theta, x into tan theta. मुझे क्या निकालना है, h निकाल, x निकालना है, तो x वाले टर्म को एक तरफ लेके आऊंगा, तो इधर मेरे पास x tan थीटा दिया हुआ है, x tan phi दिया हुआ है, इस साइड मैं लेके आऊंगा तो x tan थीटा माइनस में हो जाएगा, माइनस में हो जाएगा। इधर आपको h tan phi, h tan theta दिया हुआ है, h tan थीटा, और ये वाला इस साइड आएगा plus h tan phi, h tan phi, ठीक है। तो यहाँ पर आपको x कॉमन निकाल लीजिए, x कॉमन आपने निकाल लिया, tan phi minus tan theta is equal to h common निकाल लीजिए, tan theta plus tan phi आ जाएगा, ठीक है। तो आपको x निकालना है तो x के लिए ये डिवीजन में चला जाएगा, तो x की जो वैल्यू आएगी therefore x equals to h common निकल गया था tan theta plus tan phi, tan theta plus tan phi हो जाएगा और यहाँ पे माइनस में आ गया, तो tan theta plus tan phi, tan phi और डिवीजन में आ गया, डिवीजन में क्या आ गया है tan phi minus tan theta, tan phi minus tan theta, ठीक है, यही आ रहा है ना, अगर कैलकुलेशन मिस्टेक नहीं होगा। Tan phi minus tan, tan phi minus tan theta, tan phi minus tan theta, ऊपर वाला तो एडिशन है, कुछ भी लिख सकता हूँ, तो यही आया है, ठीक है, कैलकुलेशन मिस्टेक नहीं हुआ यानी कि, ठीक है। किसी को समझने में कोई दिक्कत हुआ हो तो हैंड रेज कर सकते हो, अदरवाइज हम लोग आगे बढ़ सकते हैं। एक बार यस लिख दीजिए अगर किसी को कोई डाउट नहीं है तो, क्लियर लिख दीजिए, क्लियर है।
अदरवाइज बोल सकते हो, हम लोग फिर से देख सकते हैं इसको। हॉस्टलर्स, शुभम, अंकित, बताइए। चलिए आगे बढ़ते हैं फिर। नेक्स्ट क्वेश्चन। अच्छा प्रीवियस स्क्रीन दिखा, हम्म, प्रीवियस स्लाइड नहीं है क्या हुआ शिवम? अनम्यूट करो तो कहाँ दिक्कत हो रहा है?
सर लिख रहे हैं।
अच्छा लिख रहे हो। आप यहाँ पे देख पा रहे होगे कि जिसमें मतलब बस इसमें लैंग्वेज आपको समझना है, इसमें आपको क्या करना है, लैंग्वेज समझना है। हो गया ना? चलिए आगे बढ़ते हैं। ये क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन को एक बार देखिए, इस क्वेश्चन को यहाँ पे भी वेरिएबल के फॉर्म में है। ध्यान दीजिए, ये सब क्वेश्चन टफ नहीं है, बस आपको ना डेटा में जो सॉल्व करने का आदत हो गया है कि आपको नंबर्स दिए गए हैं उस तरह का, उसे थोड़ा सा अलग अलग है ये क्वेश्चन। ये क्वेश्चन वेरिएबल के फॉर्म में है, तो मुझे टारगेट सेट करना पड़ेगा, लाना क्या है और उसी तरफ उसको फाइंड आउट करने के दिशा में वर्क करना होगा। ठीक है, तो उसी डायरेक्शन में हम लोग चलेंगे। यहाँ पर देखिए क्या क्या दिया हुआ है। कह रहा है कि कोई एक वर्टिकल टावर है, stands on a horizontal plane, obviously और एक हॉरिजॉन्टल प्लेन पर, तो एक हॉरिजॉन्टल बेस बनाइए, उस पर एक टावर बनाइए, and is surmounted by a vertical flag staff, और उस पर एक वर्टिकल फ्लैग स्टाफ बनाया गया है जिसका हाइट एच है। हाँ, ये सीट का ही क्वेश्चन था, ये एग्जाम्पलर का ही क्वेश्चन है, मैंने अपने घर से नहीं लिया हुआ है। इसके पहले वाले क्वेश्चन भी एग्जाम्पलर के ही थे। हो गया है। अब कह रहा है at a point on the on the plane the angles of elevation of the top and bottom, bottom and top of the flag staffs are alpha and beta respectively. Prove that the height of the tower is this.
तो बहुत आसान है ये भी क्वेश्चन। एक हॉरिजॉन्टल बेस बना लीजिए आप लोग, हॉरिजॉन्टल बेस बना लीजिए। यहाँ पर लेट से मैंने बोला कि कोई एक टावर है, एक टावर है, इस टावर पर कोई एक फ्लैग स्टॉफ लगा हुआ है। यहाँ पर इसको अलग कलर से कर दे रहे हैं, तो ये ग्रीन कलर का इस पे मैंने फ्ले-, फ्लैग लगाया हुआ है, जिसका हाइट भी आई थिंक दिया हुआ है ग्रीन कलर का, ठीक है। इस पे हाइट जो है, हाइट एच है इसका, तो इसका हाइट मुझे एच दिया हुआ है, इसका हाइट एच दिया हुआ है। अब किसी एक पॉइंट से, किसी एक पॉइंट से कह रहा है कि जो बॉटम का एंगल है वो अल्फा है, तो बॉटम का एंगल अल्फा है, ठीक है, और इसी, इसी पॉइंट से टॉप का जो एंगल है वो बीटा है। तो ऑब्वियसली ये वाला एंगल जो आपका अल्फा हो गया, अल्फा एंगल यहाँ पे बड़ा हो जाए, नहीं छोटा हो जाएगा ना, छोटा हो जाएगा, और बीटा वाला एंगल जो है वो बड़ा हो जाएगा, ये बीटा हो गया। तो आपको बताना है कि हाइट ये जो है यही हाइट है आपका टावर का। तो हाइट मान लीजिए यहाँ पर एक्स आप मान लीजिए, इसी एक्स को फाइंड आउट करना है। अब इसको कैसे फाइंड आउट करोगे, एक बड़ा वाला ट्रायंगल लोगे, एक छोटा वाला ट्रायंगल लोगे। तो I think इस टाइप के क्वेश्चंस हम लोग कर लिए हुए हैं, तो इस पे टाइम वेस्ट नहीं करते हैं, इस पे टाइम वेस्ट नहीं करेंगे हम लोग, राइट। इस टाइप का क्वेश्चन हम लोग बनाए हुए हैं, तो आगे बढ़ते हैं। यहाँ पे ये वाला क्वेश्चन बनाइए, क्वेश्चन नंबर 14 एंड 15, दोनों बहुत शानदार क्वेश्चन है। तो पहले क्वेश्चन नंबर 15 बनाइए, क्वेश्चन नंबर 15 सबसे पहले बनाइए, बहुत ही शानदार क्वेश्चन है ये, ठीक है। इसमें प्रैक्टिकल फील होगा, एकदम प्रैक्टिकल क्वेश्चन है। ये कुछ ऐसा है कि आप, आप सीढ़ी पर चढ़े हुए हो, ठीक है, या किसी वॉल पर आपने सीढ़ी लगाया हुआ है, ठीक है, और वो सीढ़ी खिसकती है, खिसकती है तो उसका एंगल ऑफ एलिवेशन जो होगा कम होगा, ठीक है, और कुछ हाइट ऊपर आएगी, जितना हाइट वो ऊपर से नीचे आएगा तो ये वहां, यहाँ पे I think कुछ अलग टाइप का दिया हुआ है। मैं क्वेश्चन नंबर 15 एक बार रीड कर रहा हूँ। कह रहे कि a ladder rest against a vertical wall at an inclination alpha to the horizontal, ठीक है, अल्फा एंगल के साथ क्या है, हॉरिजॉन्टल के साथ वो रेस्ट में है। Its, its foot is pulled away from the wall through a distance P। कह रहा है कि नीचे से कोई आकर उसका जो वॉल, जो फुट है, सीढ़ी का जो फुट है उसको कोई खींच रहा है, कोई खींच रहा है, तो क्या कर रहा है, और कितना डिस्टेंस, पी डिस्टेंस खींच रहा है, तो ऊपर से जो उसका स्लाइड हो रहा है वो हो रहा है Q distance, Q distance down आ रहा है। तो आपको बताना है, और इस तरह से एंगल ऑफ एलिवेशन बीटा हो गया, तो आपको शो करना है कि P by Q की जो वैल्यू होगी इतना होगा, cos beta minus cos alpha upon sine alpha minus sine beta. Try कीजिए तो एक बार। कितने लोगों ने फिगर बना लिया?
सर बन गया फिगर।
फिगर बन गया, बहुत शानदार। और, और कौन कौन? हम्म, रिया का फिगर बन गया। अंकित तुम्हारा फिगर बना? अच्छा, हॉस्टलर्स का भी बन गया। अब हॉस्टलर्स में एक का बन गया होगा तो सबका बन गया होगा, एम आई राइट? अंकित तुम्हारा बना फिगर?
हाँ सर।
ग्रेट ग्रेट। और अन्या तुम्हारा बन गया?
No sir.
Great, it's also great. Shubham तुम्हारा? अच्छा अन्या ये बताओ, कोई इ-, अ, मतलब कभी इलेक्ट्रिशियन आया है तुम्हारे घर?
No sir.
नहीं आया, इसीलिए। या कभी सीढ़ी लगा के चढ़ी है?
नहीं।
नहीं, ओ इसीलिए इमेजिन नहीं कर पा रही ना। देखिए मान लेते हैं कि एक बेस है, हॉरिजॉन्टल बेस, और एक वर्टिकल वॉल है। सबसे पहले मुझे ये देखना है, ठीक है। अब कह रहा है कि इस वर्टिकल वॉल पे कोई सीढ़ी जो है इस तरह से स्लैंट करके रख दिया है, एक सीढ़ी जो है इस तरह से स्लैंट होता है, ठीक है भाई, तो इस केस में जो इंक्लाइनेशन है इस सीढ़ी का इस हॉरिजॉन्टल लाइन के साथ, वो दिया हुआ है अल्फा। देख लीजिए इंक्लाइनेशन जो है वो अल्फा है हॉरिजॉन्टल के साथ, ठीक है, और इस समय रेस्ट में है ये, मतलब रुका हुआ है। अब क्या कह रहा है, कोई इसको आकर इस वाले सरफेस यानी नीचे से इस bottom of the, bottom of the ladders को क्या कर रहा है, खींच रहा है अपनी ओर, खींच रहा है तो आगे बढ़ेगा भाई, आगे बढ़ेगा तो सीढ़ी का लंबाई नहीं बढ़ जाएगा ना। तो अगर हम सीढ़ी को इधर खींचेंगे ना तो ये जो वर्टिकल हाइट है जो यहाँ तक था अब वो नीचे आएगा। तो मान लेते हैं कि इसको खींचने पर वो यहाँ आ गया, यहाँ आ गया, और सीढ़ी थोड़ा सा आगे चला गया और सीढ़ी यहाँ से यहाँ आ गया। तो इस केस में अब आपका फिगर कुछ ऐसे बन जाएगा भाई, अब आपका फिगर कुछ ऐसा बन जाएगा, इस तरह का फिगर बन जाएगा। अब कह रहा है कि यहाँ पर, अ, the wall through away from the wall at a distance, अब कह रहा है कि जो खींचा गया है वो पी डिस्टेंस अवे, वॉल से पी डिस्टेंस, यानी पहले जितना डिस्टेंस था वॉल से, वॉल से मान लो कि पहले एक्स डिस्टेंस पर था, वॉल से पहले मान लेते हैं हम कि एक्स डिस्टेंस पर था, अब वो पी डिस्टेंस आगे बढ़ गया, तो ये वाला एक्स हो गया, तो ये वाला पी डिस्टेंस आगे हो गया, ये पी डिस्टेंस आगे हुआ और ये क्यू डिस्टेंस नीचे चला आया बेचारा, जहां पर था वहां से वो नीचे चला आया। तो आपको बताना है कि पी बाई क्यू का रेशियो ये होगा, और ये एंगल ऑफ एलिवेशन अब इस केस में आपको बीटा मिल गया। सभी लोग फिगर चेक कीजिए तो सभी का फिगर सही आ रहा है क्या? रिया सही है फिगर?
Yes sir.
ग्रेट, तब तो आंसर भी आ गया होगा। अब देखिए यहाँ पर मैं क्या करूंगा कि मैं हाइट ऑफ द वॉल को एच मान लेता हूं, हाइट ऑफ द वॉल को क्या मान लूंगा, एच मान लूंगा, एच मानूंगा, या मानने की जरूरत पड़ेगी? एच नहीं, नहीं मानता हूं यहाँ, हाँ मान लेता हूं, मान लेता हूं, मानना पड़ेगा। हाइट मान लेता हूं कि ये एच है।
हाइट मान लेता हूँ एच। अब समझ में आया अन्या, ये पिक्चर क्लियर है क्या क्या हो रहा है?
Yes yes sir.
ठीक ठीक। तो देखिए पहले मैं यहाँ पे नेम असाइन कर देता हूँ इसको। अब सब लोग बना सकते हैं, ये ए हुआ, ये बी नीचे आ गया, ये सी इसका नाम रख दिया, ये डी हो गया और यहाँ पर ये ई हो गया। ठीक है, तो सबसे पहले मैं बात करता हूं in right triangle, in right triangle पहले ये ब्लू वाला से ए सी डी में, in right triangle A C D, A C D, आप बोलोगे कि टेन ऑफ अल्फा जो हो जाएगा, tan of alpha, tan of alpha ये आपका मिला H, H divided by H divided by H divided by X, H divided by X, ठीक है। और दूसरा मैं चला आता हूं नेक्स्ट पेज पर, दूसरा tan of beta find out कर लेता हूं भाई, टेन ऑफ बीटा। तो टेन ऑफ बीटा जो होगा वो टेन, या इस ट्रायंगल का नाम पहले, in right triangle A C, A C D नहीं, B C E, in right triangle B C E, in in right triangle, right triangle B C E, B E. आप बोलोगे कि टेन ऑफ बीटा जो होगा, टेन ऑफ बीटा ये मुझे मिल जाएगा B C divided by C E होगा क्या? आ, हाँ सी ई, सी ई। अच्छा शुभम बताओ तो बीसी का वैल्यू मैं कितना लिखूं? शुभम बीसी का वैल्यू बताइए तो कितना लिखूंगा मैं? शुभम है ना?
बीसी का सर.
हाँ, बीसी का वैल्यू कितना होगा इस फिगर के according?
Sir H minus Q.
H minus Q. Ankit तुम बताओ तो कितना हो जाएगा बीसी का value? Ankit unmute yourself.
H minus Q, बहुत शानदार, सही है, एच माइनस क्यू ही होगा। तो यहाँ पर मैं बोल सकता हूं कि टेन ऑफ बीटा जो होगा, टेन ऑफ बीटा ये होगा H minus Q divided by H minus Q divided by ये हो जाएगा सीई। सीई जो होगा वो मैं लिख सकता हूं एक्स प्लस पी लिखूंगा, इसको कितना लिखूंगा, लिखूंगा मैं x plus P, x plus P. तो यहां से मुझे रिप्लेस करना पड़ेगा कुछ कुछ क्वांटिटी को, तो मैं बोल सकता हूं यहाँ पर कि मुझे टेन अल्फा एक्स का जो वैल्यू, एच का जो वैल्यू आया है वो एक्स टेन अल्फा आया है, एक्स टेन अल्फा। अच्छा, साइन और कॉस में लेना चाहिए। यहाँ पर एक चीज और ध्यान देने वाली होगी, एक चीज और ध्यान देने वाला होगा, यहाँ पे हाइट ऑफ द या length of the, length of, length of, of ladder जो होगा, ladder is constant, length of ladder जो होगा वो कांस्टेंट रहेगा, फिक्स रहेगा, क्योंकि वो चेंज नहीं होगा, ठीक है। इसका मतलब ये हुआ कि ए बी की जो वैल्यू होगी, ए बी की जो वैल्यू होगी वो नहीं, ए बी बोल रहा हूं मैं, ए डी ना, एक ब्लू लाइन, ब्लू लाइन और ये वाला ग्रीन लाइन दोनों का लेंथ सेम होगा। तो ब्लू लाइन क्या है, ए डी, तो ए डी जो होगा यहाँ पर ए डी वो बराबर हो जाएगा किसके, बी, बी ई के। तो मुझे ये भी निकाल लेना चाहिए था, ये भी निकाल लेना चाहिए था, ठीक है। तो मैं यहाँ से थोड़ा सा और आगे चलता हूँ। मैं यहाँ पर अगर इसी वाले में ये निकालना चाहूँगा, इस ए, कौन सा ए सी डी लिया हुआ है, ए सी डी में अगर मैं बोल सकता हूँ कौन कौन सा, मैं ये भी बोल सकता हूँ ना कि साइन थीटा जो होगा मेरे पास, साइन ऑफ अल्फा जो होगा मेरे पास वो आ जाएगा कौन सा, ए सी, ए सी को मैंने एच लिया हुआ है, एच डिवाइडेड बाई कितना, H divided by A D, H divided by A D. तो मैं यहां से बोल सकता हूं कि मेरे पास ए डी जो आ जाएगा, ए डी वो आ जाएगा H by, H by sine alpha, H by sine alpha. ये आपको इक्वेशन वन इसको बनाना चाहिए, ठीक है। और दूसरी तरह से मैं इस triangle B C, B C E में, बी सी ई में यहाँ पे साइन बीटा अप्लाई करता हूँ। बी सी ई में साइन ऑफ बीटा जो होगा, साइन ऑफ बीटा ये मुझे पी बाई एच यानी B C by, B C by BC by BE मिलेगा, बीसी बाई बीई। तो यहाँ पर साइन ऑफ बीटा जो हो जाएगा, साइन ऑफ बीटा ये मुझे मिल गया बीसी। बीसी का वैल्यू तो अभी मैंने लिखा है एच माइनस क्यू, और बीई, बीई जो मुझे मिलेगा वो बीई को ज्यों का त्यों लिख देता हूँ, बीई, बीई। देयरफॉर बीई की जो वैल्यू होगी वो हो जाएगा कितना, H minus Q divided by sine of beta, ठीक है, बी। अब मैं बोल सकता हूं कि एडी जो है, सिंस, सिंस एडी जो होगा, एडी वो इक्वल होगा बीई के। एडी मेरे पास दिया हुआ है कितना, एडी मेरे पास दिया हुआ है एच बाई साइन अल्फा, तो ये एच बाई साइन अल्फा की जो वैल्यू होगी वो हो जाएगा H minus Q divided by sine of beta, sine of beta. Cross multiply कर लीजिए, यहाँ से H sine beta, H sine beta की वैल्यू जो होगी H sine alpha minus Q sine alpha हो जाएगा, क्यू साइन अल्फा। यहाँ से क्यू साइन अल्फा इस साइड चला गया, तो मैं बोल सकता हूँ यहाँ पर कि क्यू साइन अल्फा इस साइड है ना, निगेटिव में, इस साइड आएगा तो पॉजिटिव में हो जाएगा। मैं बोल सकता हूँ this implies Q sine alpha जो हो जाएगा वो हो जाएगा, देखिए H sine alpha minus H sine beta, H sine beta. तो यहाँ पर मैं बोल सकता हूँ कि क्यू साइन अल्फा जो हो जाएगा ये मुझे मिलेगा, एच कॉमन हो जाएगा, sine alpha minus sine beta, sine of beta, ठीक है। तो मैं बोल सकता हूं कि एच की वैल्यू जो होगी Q sine alpha, therefore H जो मिल, मुझे मिल जाएगा Q sine alpha upon Q sine alpha upon sine alpha minus sine beta, क्या हो जाएगा sine alpha minus sine beta.
Sine alpha minus sine beta. ये अभी मेरे पास Q आया है, अभी मेरे पास P नहीं आया हुआ है, तो P के साथ रिलेशन इस्टेब्लिश करता हूं मैं। ये मुझे इक्वेशन नंबर तीन मिल गया है, क्योंकि P बाई Q का रेशियो मुझे लाना है। मुझे फाइनली लाना क्या है, P बाई Q का रेशियो लाना है मुझे, P बाई Q। तो अभी मेरे पास Q मिल गया है, Q मिल गया है, P मुझे चाहिए। P कैसे मिलेगा, तो यहां से H और X में, H एक यहाँ पर ये रिलेशन आया है, H का वैल्यू इतना। अच्छा, कॉस में मुझे कुछ चाहिए, कॉस में चाहिए, ठीक है। कॉस का रिलेशन कहीं मिल रहा है क्या, तो कॉस अल्फा का वैल्यू क्या हो जाएगा, कॉस अल्फा का वैल्यू, चलिए उसको भी निकाल लेते हैं, जो जो दिया हुआ है उसी से निकालते हैं। कॉस अल्फा का वैल्यू मैं बोल सकता हूं, कॉस अल्फा का वैल्यू बी बाई एच होता है, यहां पर भी कॉस अल्फा का वैल्यू क्या होगा, कॉस अल्फा यानी कि इससे निकाल रहा हूं, बी बाई एच यानी कि x divided by A D हो जाएगा, इसमें भी ये क्या हो जाएगा, x divided by A D, A D. तो यहां से भी आप बोलोगे कि ए डी का जो वैल्यू हो जाएगा वो x बाई कॉस अल्फा हो गया, x बाई कॉस अल्फा। उसी तरह कॉस बीटा फाइंड आउट कर लीजिए, कॉस बीटा फाइंड आउट कर लीजिए। कॉस बीटा आपको कहां से मिलेगा, इस वाले रेड वाले फिगर से मिलेगा, रेड वाले फिगर से। तो यहां पर x प्लस एच, यहाँ पे EC होगा, EC के value x plus p divided by BE हो जाएगा, x plus p, x plus p divided by BE. तो यहां से भी आप BE का जो वैल्यू बोल पाओगे कि BE मुझे मिलेगा कहां से, वो मुझे मिलेगा x plus p divided by cos of beta से, कॉस ऑफ बीटा से। तो यहाँ पे भी आप देखिए तो मैंने बोला हुआ है कि लेंथ ऑफ द लैडर जो होगा वो फिक्स रहेगा, तो यहाँ पे भी एडी जो है वो किसके बराबर होगी, एडी जो है बीई के बराबर होगा, एडी जो है बीई के बराबर होगा। तो यहाँ पे आप बोल सकते हो कि आपको एडी कितना मिला है, x by, x by cos alpha, x by cos alpha is equal to x plus p divided by cos beta, cos beta, ठीक है। तो यहां से आप लेके चले, ये क्रॉस मल्टीप्लाई कर लीजिए, x cos beta is equal to ये x cos alpha plus p cos alpha, P cos alpha. तो यहाँ से x common हो जाएगा, यहाँ से कॉस अल्फा इस साइड आएगा तो ये हो जाएगा cos beta minus cos alpha की वैल्यू जो है p cos alpha के बराबर आएगा। थोड़ा सा लेंदी जा रहा है लेकिन ये तो जाना ही था, वेरिएबल इस तरह का आ गया। तो x की वैल्यू p cos alpha मिल जाएगा डिवाइडेड बाई, डिवाइडेड बाई कितना, कॉस बीटा माइनस साइन, नहीं cos beta minus cos alpha, cos beta minus cos alpha, cos alpha, ठीक है। अब देखिए आपको एक ये वैल्यू मिल गया है, दूसरा ये मिल गया है। X और h में कोई रिलेशन है, यहाँ पे इसका नाम इक्वेशन नंबर फोर रख दीजिए। यहाँ पर मैं बोल सकता हूँ कि x का जो वैल्यू आया है, यहाँ पर x और h में रिलेशन स्टैब्लिश कर लीजिए। H की वैल्यू x tan alpha आया है, h की वैल्यू क्या है, x tan alpha. देखिए h का जो वैल्यू आया है x tan alpha, तो मैं यहाँ पे इसको बोल सकता हूँ क्या कि ये x tan alpha भी इसको लिख सकते थे आप, x tan alpha is equal to ये आपको ये वाला जो ब्रैकेट वाला टर्म है वो मिल जाएगा। अब मैं थ्री को फोर से डिवाइड कर देता हूँ, थ्री को फोर से डिवाइड करूंगा तो देखिए क्या मिल जाएगा। इस साइड आपको मिल जाएगा x tan alpha इधर है, देखिए x tan alpha यहाँ पर है और इधर में आपको x मिल गया था, x मिल गया था। This implies यहाँ पर आपको q sine alpha, q sine alpha divided by, divided by sine alpha minus sine beta, sine alpha minus sine beta मिला है। एंड this divides, यहाँ पे फोर्थ में क्या है, पी कॉस अल्फा, यहाँ पे आपको मिला है P cos alpha divided by नीचे क्या मिला है यहाँ पर, cos beta minus cos alpha, cos of beta minus cos of alpha. यहाँ से देखिए x से x cancel हो गया, इस tan alpha को आप क्या बोल पाओगे, tan alpha को sine alpha divided by cos alpha, divided by cos alpha, this equals to, ये देखिए p sine alpha एक साथ पहले यहाँ पर p sine alpha और ये इसके डिवीजन में लेके आ जाइए, डिवीजन में यहाँ पे sine alpha minus sine beta हो गया, माइनस साइन बीटा, और ये वाला रेसिप्रोकल, तो ये वाला टर्म जो cos beta minus cos alpha जो है वो ऊपर चला गया, cos beta minus cos alpha ऊपर चला गया, और नीचे आ गया कितना, sorry P sine alpha, Q sine alpha होगा ना ये, कोई कुछ बोल रहा था लग रहा है, यही वाला ना, ये क्यू है, और यहाँ पर ये पी कॉस अल्फा, ठीक है, ये तो आप ये कह सकते हो कि साइन अल्फा से साइन अल्फा ये कैंसिल हो गया, कॉस अल्फा से कॉस अल्फा कैंसिल हो गया। मुझे किसका रेशियो चाहिए था, पी और क्यू का ना, पी बाई क्यू का रेशियो चाहिए था, पी बाई क्यू। तो देख रहे हो मिल गया मुझे पी बाई पी ऊपर है, यहाँ पे इस साइड कट गया तो वन आ गया है, तो देखिए पी इस साइड डिनोमिनेटर में है तो इस साइड आएगा न्यूमरेटर में, क्यू इस साइड न्यूमरेटर में है तो इस साइड आ गया डिनोमिनेटर में, तो पी बाई क्यू का जो वैल्यू है वो आपको मिला है cos beta minus cos alpha upon sine alpha minus sine beta, sine alpha minus sine beta. तो लेंथ ऑफ द लैडर जो होगा वो कांस्टेंट रहेगा या फिक्स रहेगा, ये इस, इसका कॉन्सेप्ट था। किसी को समझने में कोई दिक्कत हुआ है तो हैंड रेज कर सकता है। टाइम इसमें लग रहा है ज्यादा लग गया, नहीं तभी नौ मिनट ज्यादा है। ठीक है, किसी को समझने में कोई दिक्कत? जनता जनार्दन
No sir.
नहीं ना? थोड़ा सा लेंदी हुआ है बट कॉन्सेप्चुअल है। रिया समझ में आया बेटा?
Yes sir. Yes sir.
नहीं कोई दिक्कत नहीं ना?
No sir.
Step wise process था। मैं बस ये ध्यान रखना है कि आप लैडर कोई भी एक सीढ़ी है उसको आप ऊपर से जाके खींचो चाहे नीचे से जाके खींचो, जो लेंथ होगा लैडर का वो तो फिक्स रहेगा, तो लेंथ जो है फिक्स रहेगा, यही यहाँ पे कॉन्सेप्ट है। ठीक है, तो इसका मतलब कि ये जो ग्रीन लाइन है, ग्रीन लाइन कौन सा, बीई, और जो ब्लू लाइन है एडी, ये दोनों जो है length of length of the ladder है। तो लेंथ ऑफ द लैडर जो होगा दोनों ही केसेस में क्या होगा, सेम होगा। उसी कॉन्सेप्ट का मैंने यूज किया हुआ है। अन्य समझ में आया?
Yes sir.
तो फाइनली मुझे एच और एक्स में रिलेशन मिला था, एच और एक्स में एक एच यहां आया था, एक्स यहां आया था, तो मैंने एच का रिलेशन एक बार यहाँ पे ऑलरेडी लिखा हुआ है, मुझे तो लगा कि ये वेस्ट हो जाएगा, लेकिन ये वाला काम आ गया कि एच की वैल्यू जो है एक्स टेन अल्फा के बराबर थी, तो वहां से एक्स और एच में रिलेशन स्टैब्लिश कर दिया। मेरा ये वाला जो, ये वाला जो लाइन है इतना आप छोड़ सकते हो क्योंकि इसका कहीं पे यूज नहीं आया है, ये वाला इतना लाइन आप छोड़ सकते हो, चाहे ट्रायंगल तो मेंशन कर दीजिए, ट्रायंगल ठीक मेंशन है, ट्रायंगल मेंशन है, सिर्फ इतने लाइन को छोड़ दीजिए, इस लाइन का कहीं पर यूज मेरा नहीं हुआ है, तो इतने को छोड़ दीजिएगा।
ठीक है, इसको हम लोग नहीं लिखेंगे इस सॉल्यूशन में क्योंकि इसका काम नहीं आया है। ठीक है, तो आज का क्लास इतने पे ही रखते हैं। यहाँ पे कुछ क्वेश्चंस और मैंने अटैच किए हुए हैं इस नोट्स में, इसको जाके सॉल्व कीजिएगा, बहुत ही बेहतरीन क्वेश्चंस हैं। और अभी एक पीडीएफ भेज दे रहा हूं मैं ग्रुप में अभी ही, उसको भी ट्राई कीजिएगा। ध्यान दीजिए, ये सब क्वेश्चंस आपसे बनना चाहिए। ये जो क्वेश्चंस है, ये, ये जो क्वेश्चंस है, इसके जितने भी क्वेश्चंस है बहुत शानदार क्वेश्चंस हैं। ठीक है, ट्राई कीजिएगा इन सबको। ठीक है, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Bye bye everyone,
Bye sir.
bye bye.
कर।